हाइपोथेसिस टेस्टिंग में टोटल फाइव स्टेप मेथड है। अब फाइव स्टेप में सबसे पहला स्टेप ये होगा नल हाइपोथेसिस, यानी कि जिस स्टेटमेंट को हम चेक करना चाहते चाहते हैं वो नल हाइपोथेसिस बनेगा। उसका अल्टरनेट यानी कि कॉम्प्लीमेंट्री स्टेटमेंट हम जनरेट करेंगे, वो हो जाएगा अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। फिर टेस्ट सिग्निफिकेंस, टेस्ट स्टेटिस्टिक्स में हम क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट मेथड यूज़ करके हम जेड की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हुआ लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, यानी कि कितना हम रिलैक्सेशन रखने वाले हैं। तो दो लेवल्स है, फाइव परसेंट एंड वन परसेंट, उसमें भी दो अगेन है, वन टेल टू टेल। तो उसके हिसाब से हम ये क्रिटिकल वैल्यूज़ कैसे फिक्स करते हैं, ऑलरेडी हमने वीडियो एक बना के रखा है। तो वहाँ से हमें जेड अल्फ़ा मिलेगा और बाद में हम जेड एंड जेड अल्फ़ा का कंपैरिजन करेंगे और डिसीजन देंगे कि अगर mod Z alpha, mod Z हमें जो कैलकुलेशन मिलेगी या पॉजिटिव हो या नेगेटिव, हम उसका मॉड्यूलस ले लेंगे। और अगर ये जेड अल्फ़ा से लेस मिल रहा है, ये क्रिटिकल वैल्यू से लेस मिल रहा है, तो हम एक्सेप्ट कर लेंगे। और अगर मोड जेड की value greater than Z alpha मिल रही है, यानी कि ये जेड इससे अगर बड़ा मिल रहा है, तो हम बोल देंगे कि रिजेक्शन में जाएगा सेंटेंस, ठीक है। ओके, सो ये है हाइपोथेसिस टेस्टिंग।